नमस्कार दोस्तों, Tech support Pradeep YouTube channel में आप सभी EPS 95 पेंशन धारकों का एक बार फिर से स्वागत करते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी बजट सत्र चल रहा है और लोकसभा राज्यसभा में जो है EPS 95 पेंशन से संबंधित epfo की जो स्कीम है, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम, उससे संबंधित सरकार से श्रम और रोजगार मंत्री जी से जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और जब भी कोई नया अपडेट निकल के आता है EPS 95 पेंशन से संबंधित, तो हम कोशिश करते हैं कि सारे अपडेट, अपडेट छोटा हो या बड़ा, सारे अपडेट आप सभी EPS 95 पेंशन धारकों तक वीडियो के माध्यम से बताएं कि क्या नया अपडेट है, पेंशन बढ़ोतरी को लेकर कहां तक बात पहुंची है राज्यसभा में और लोकसभा में जो है सरकार क्या जवाब दे रही है ईपीएस पेंशन बढ़ोतरी को लेकर। बस आपको क्या करना है, अगर आप भी EPS 95 पेंशन से संबंधित लगातार अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आगे जो भी कोई नया अपडेट आएगा माननीय सुप्रीम कोर्ट से या फिर epfo की सीबीटी की मीटिंग से, संसद से, लोकसभा राज्यसभा से, कोशिश करेंगे सारे अपडेट आपको सबसे पहले वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कर सके। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए अब जान लेते हैं आज के नए अपडेट के बारे में। तो दोस्तों, अपडेट निकल के आ रहा है माननीय लोकसभा से। लोकसभा में जो है EPS 95 पेंशन से संबंधित पेंशन के संबंध में कोश्यारी समिति की जो सिफारिश लागू करनी है, करनी थी, उसको लेकर क्वेश्चन पूछा गया है। देख सकते हो, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, भारत सरकार, श्रम और रोजगार मंत्रालय, लोकसभा, क्वेश्चन संख्या, प्रश्न संख्या है 732। क्वेश्चन पूछा गया था सोमवार को 7 फरवरी 2022 को। इसका जो सब्जेक्ट है पेंशन के संबंध में कोश्यारी समिति की सिफारिश, और यहाँ पर 732 नंबर जो है प्रश्न संख्या है। किसने पूछा? डॉक्टर सुजय विले विखे पाटिल, श्रीमती अपूर्वा पोदार, श्री उन्मेष भैया साहेब पाटिल, डॉक्टर श्रीकांत एकनाथ शिंदे जी, डॉक्टर हिना विजय कुमार गावित, श्री कृष्णपाल सिंह यादव, श्री राजेंद्र धड़िया गावित जी ने जो है ये क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या श्रम और रोजगार मंत्री यह बताने की कृपा करेंगे कि क्या क्या कोश्यारी समिति ने EPS 95 employ pension scheme 95 पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन को बढ़ाने के लिए कोई सिफारिश की है। तो यहाँ पर देख सकते हो लोकसभा में काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है सरकार से 7 फरवरी 2022 को। अभी जो है बजट सत्र चल रहा है, क्वेश्चन संख्या 732 है। तो साफ साफ यहाँ पर क्या पर पूछा गया कि क्या कोश्यारी समिति ने EPS 95 पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन को बढ़ाने के लिए कोई सिफारिश की है। खैर, यदि हाँ तो तत्संबंधी ब्यौरा तथा इन सिफारिशों पर सरकार द्वारा अब तक क्या कार्रवाई की गई है।
ग, क्या EPS 95 पेंशन भोगियों को मूल्य सूचकांक के प्रभाव से बचाने के लिए महंगाई भत्ता देने का कोई प्रस्ताव है, जैसा कि केंद्र सरकार के जो पेंशन भोगियों है उनको दिया जाता है? घ, यदि हाँ तो क्या सरकार का विचार आर्थिक रूप से पिछड़े हुए EPS 95 पेंशन भोगियों को आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य सेवा सुविधाएं प्रदान करने का है? और ड, यदि हाँ तो तत्संबंधी ब्यौरा क्या है तथा इन प्रस्तावों के कब तक लागू होने की संभावना है? तो दोस्तों सबसे पहले तो आभार, थैंक यू सो मच कहेंगे जिन्होंने भी ये क्वेश्चन पूछा है, माननीय लोकसभा में सवाल उठाया है पेंशन बढ़ोतरी को लेकर, पेंशन के संबंध में कोश्यारी समिति की सिफारिश को लेकर। तो यहाँ पर अगर आपको दोबारा से पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, बाकी मैंने आपको बता दिया यहाँ पर क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। EPS 95 पेंशन भोगियों को न्यूनतम पेंशन को बढ़ाने के लेकर कोई सिफारिश की गई है, अगर हाँ तो क्या कार्रवाई की गई, तत्संबंधी ब्यौरा क्या है, और यहाँ पर महंगाई भत्ता देने का कोई प्रस्ताव है EPS 95 पेंशन भोगियों को, जैसा कि केंद्र सरकार के जो पेंशन भोगियों उनको दिया जाता है। इसके साथ साथ EPS 95 पेंशन भोगियों को आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य सेवा के बारे में पूछा गया है और कब तक लागू होने की संभावना है। चलिए अब जान लेते हैं इसका जो उत्तर है श्रम और रोजगार राज्य मंत्री श्री रामेश्वर तेली जी के द्वारा दिया गया है। क और ख का यहाँ पर जो है ये पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन बढ़ाने के लिए कोई सिफारिश की है और यहाँ पर तत्संबंधी ब्यौरा क्या है, अब तक क्या कार्रवाई की गई है। क और ख का आंसर इन्होंने दिया है कि कोश्यारी समिति ने वर्ष साल 2013 में न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर तीन हजार रुपये प्रति माह करने तथा कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के सदस्यों के लिए सरकार का अंशदान एक दशमलव सोलह प्रतिशत से बढ़ाकर कम से कम आठ दशमलव तैंतीस प्रतिशत करने की भी सिफारिश की थी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो साफ साफ सरकार की तरफ से जवाब आया कि कोश्यारी समिति ने साल 2013 में मिनिमम पेंशन तीन हजार रुपये प्रति माह बढ़ाने की जो सिफारिश की थी और यहाँ पर EPS 95 के सदस्यों के लिए अंशदान एक दशमलव सोलह परसेंट से बढ़ाकर कम से कम आठ दशमलव तैंतीस परसेंट करने की भी सिफारिश की थी। और यहाँ पर बताया कि सरकार ने पहली बार वर्ष 2014 में बजटीय सहायता उपलब्ध कराकर ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के अंतर्गत पेंशन भोगियों को एक हजार रुपये प्रति माह की न्यूनतम पेंशन उपलब्ध कराई थी, जो ईपीएस के निमित्त वार्षिक रूप से उपलब्ध मजदूरी के एक दशमलव सोलह प्रतिशत की बजटीय सहायता के अतिरिक्त थी। वर्ष 2021-22 के लिए न्यूनतम पेंशन तथा सरकार के अंशदान के रूप में मजदूर के एक दशमलव सोलह प्रतिशत भाग के लिए सात हजार तीन सौ चौसठ करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई गई। गै का आंसर दिया है यहाँ पर, गै में पूछा गया था कि यहाँ पर महंगाई भत्ते को लेकर, तो यहाँ पर पूछा दिया गया है आंसर कि ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के लिए कर्मचारी पेंशन निधि एक स्वतः वित्त पोषित निधि है। ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के मूल्यांकन और समीक्षा के लिए एक उच्च स्तरीय निगरानी समिति एचईएमसी गठित की गई थी तथा समिति ने मासिक पेंशन को निर्वाह सूचकांक की लागत के साथ किसी प्रकार से जोड़ने की सिफारिश नहीं की थी, क्योंकि इससे कर्मचारी पेंशन निधि के वित्तीय स्वास्थ्य पर गंभीर प्रभाव पड़ सकते हैं। जैसा कि ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के पैरा 32 के अंतर्गत सरकार द्वारा नियुक्त बीमाकम द्वारा मूल्यांकन किया गया था, तथापि एचईएमसी द्वारा की गई सिफारिश के अनुसार सरकार ने ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे के पूर्ववत पैरा बारह ए के अंतर्गत दिनांक 25/9/2008 को या इससे पहले पेंशन के संराशिकरण का लाभ प्राप्त कर चुके सदस्यों के संबंध में ऐसे संराशिकरण की तारीख से 15 वर्ष की समाप्ति के बाद सामान्य पेंशन की बहाली के लिए दिनांक 20/2/2022 के यहाँ पर बताया गया है साकानी 132 ए के माध्यम से अपना निर्णय अधिसूचित किया है। और यहाँ पर डी में बताया गया है कि यहाँ पर घ और ड का आंसर दिया गया कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पीएमजेवाई एक पात्रता आधारित योजना है तथा लाभार्थी परिवार ग्रामीण क्षेत्र के लिए विशिष्ट वचन मानदंड तथा शहरी क्षेत्र के लिए वैश्विक मानदंड का प्रयोग करके सामाजिक, आर्थिक, जातिगत जनगणना डेटाबेस से लिए जाते हैं। तथापि ईपीएस पेंशन धारकों को चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे में कोई प्रावधान नहीं है। तो यहाँ पर सरकार ने साफ-साफ कह दिया है पेंशन बढ़ोतरी को लेकर कि तीन हज़ार रुपये हमें करने की सिफारिश मिली थी यहाँ पर, और यहाँ पर अंशदान बढ़ाने की सिफारिश भी हमें मिली थी, बट हमने जो है एक हज़ार रुपये बढ़ाया और यहाँ पर बताया कि कितने करोड़ रुपए की राशि उपलब्ध कराई और यहाँ पर पेंशन के साथ यहाँ पर महंगाई भत्ते का लेकर यहाँ पर नहीं दिया जवाब, यहाँ पर बताया कि नहीं है। और इसके साथ साथ आयुष्मान योजना के बारे में भी बता दिया कि ईपीएस उन्नीस सौ पचानवे में कोई प्रावधान नहीं है चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के लिए। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है माननीय लोकसभा से। अब दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना कि आपकी क्या राय है, क्या सरकार जो है सही में सीरियस है EPS95 पेंशन धारकों को जो है उनकी पेंशन बढ़ोतरी को लेकर, न्यूनतम पेंशन बढ़ाने को लेकर। यहाँ पर कोश्यारी समिति ने भी जो है सिफारिश की है तीन हज़ार रुपये को लेकर, बट सरकार की तरफ से यहाँ पे जवाब आया है लोकसभा में। तो ये एक अपडेट था, आगे जो भी कोई नया अपडेट आएगा कोशिश करेंगे सारे अपडेट आप सभी के साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें EPS 95 पेंशन से संबंधित केस माननीय सुप्रीम कोर्ट में लिस्टेड है और सीबीटी की मीटिंग भी होने वाली है मार्च महीने में। वहाँ से जो भी नया अपडेट आएगा आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। मिलते हैं नए अपडेट के साथ जल्द।